नमस्कार दोस्तों, मैं Ranjit Kumar Study4Goals पर आप सबों का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज यानी 13 दिसंबर 2021 के इस डेली करंट अफेयर के वीडियो में हम 4 से 13 दिसंबर 2021 के बीच बनने वाले झारखंड के वैसे महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स देखेंगे जो आगामी JSSC के द्वारा कंडक्ट होने वाले एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए आते हैं प्रश्नों पे। आज का पहला प्रश्न है फ्रेंड्स, हाल ही में झारखंड एकेडमिक काउंसिल यानी जैक के अध्यक्ष के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? तो इसका सही आंसर है प्रोफेसर अनिल कुमार महतो को जैक का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। इस प्रश्न से जुड़े थोड़े एक्सप्लेनेशन देख लीजिए फ्रेंड्स। हाल ही में राज्य के शिक्षा मंत्री श्री जगरनाथ महतो ने झारखंड एकेडमिक काउंसिल के अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर अनिल कुमार महतो को तथा उपाध्यक्ष के रूप में डॉक्टर विनोद सिंह की नियुक्ति की घोषणा की है। तो ध्यान रखिए फ्रेंड्स, झारखंड के शिक्षा मंत्री कौन है? तो जगरनाथ महतो। इसके अलावा ये मद्य निषेध मंत्री भी हैं। तो मंत्रिमंडल को जनरली मैं जो एक्सप्लेनेशन होता है, जब भी कोई विभाग का कुछ न्यूज़ आता है या फिर कुछ करंट अफेयर होता है तो वहाँ पे मैं उस विभाग के मंत्री का नाम जिक्र कर देता हूँ ताकि आपको याद रहे। चलिए इससे जुड़े थोड़े और इन्फॉर्मेशन मैं दे दूँ। जो प्रोफेसर अनिल कुमार महतो हैं वे जो विनोद बिहारी महतो कोयलांचल विश्वविद्यालय में प्रो वीसी के रूप में कार्य कर चुके हैं। शिक्षा के क्षेत्र में इन्हें 35 साल का अनुभव है और रांची विश्वविद्यालय में स्नातकोत्तर गणित विभाग में यह 23 वर्ष तक विभागाध्यक्ष रहे हैं। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन है जो आपको जानना चाहिए। वैसे इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी इस तरह से क्या होता है, चीज़ें को रिलेट होकर आपके ध्यान में रहता है। ठीक है, अब आया जैक का जिक्र, तो यह है इम्पॉर्टेंट। जैक का आपको फुल फॉर्म पूछ सकता है कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल क्या है, तो जैक का फुल फॉर्म है। हिंदी में झारखंड शैक्षणिक परिषद होता है। और जैक का गठन कब हुआ था फ्रेंड्स? तो 7 फरवरी 2003 को। और जैक कहाँ पे स्थित है? तो राज्य की राजधानी गगनदीप कैंपस नामकुम रांची। तो नामकुम रांची याद रखिए, यहाँ पे जैक का ऑफिस है या, या मुख्यालय है। ठीक है, आगे के प्रश्नों पे आने से पहले बता दूं फ्रेंड्स कि पिछले कुछ दिनों से Study4Goals पे जो डेली Jharkhand_Current_Affairs के वीडियोस थे वह रेगुलर अपडेट नहीं हो पा रहे थे। इसके पीछे वजह यह था फ्रेंड्स कि मैं भी थोड़ा अपने प्रोफेशनल वर्क में व्यस्त था और इसके अलावा कई दिन ऐसे होते हैं फ्रेंड्स कि एग्ज़ाम में पूछे जाने लायक प्रश्न झारखंड में बनते नहीं हैं, इसलिए मैं क्या करता हूँ कि वीडियो को स्किप कर देता हूँ। पर अब क्या है फ्रेंड्स कि आप अगर न्यूज़ वगैरह को देखेंगे तो हाल ही में आज ही का पेपर में पढ़ा हूँ कि उत्पाद सिपाही को लेकर जो नियमावली था, नियुक्ति नियमावली था, उसमें संशोधन करके उसे मंजूरी दे दिया गया है और एक दो दिनों में गजट में इससे संबंधित डिटेल भी आ जाएगा। आपने जो सुना था मुख्यमंत्री के द्वारा कहा गया था कि एग्ज़ाम से पहले दौड़ होगा, तो यह बात बिल्कुल सच है। आप एक दो दिनों में आ जाएगा गजट में नोटिफिकेशन, तो उसमें मैं डिटेल वीडियो बना दूंगा, आप वहाँ पे देख लीजिए। तो अल्टीमेट ये कहने का सेंस यह है कि गवर्नमेंट एक्टिव है, आप भी एक्टिव हो जाइए। चलो भाई हाँ, थोड़ा देर हुआ, थोड़ा क्रिटिसिज्म हुआ, लेकिन इन सब चीज़ों से क्या है, आपको तो एग्ज़ाम में सिलेक्शन लेना है। गवर्नमेंट अब एक्टिव हुई, आप भी एक्टिव हो जाइए। मेरी तरफ से यह है कि अब मैं भी एक्टिव हुआ हूँ और थोड़ा सा मैं आपकी तैयारी को आपकी तैयारी को लेकर ज़्यादा ध्यान दूंगा और इसी के मद्देनज़र मैं एक नई शुरुआत किया हूँ। यह है target upcoming JSSC exam. Obviously मैंने एक आ, मांझी माउंटेन मैन का यह जो डायलॉग है, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं वाला सीरीज पे चलेंगे, और जब तक आपका जॉब नहीं हो जाता है तब तक आप पढ़िए और पूरे डेडिकेशन के साथ पढ़िए। तो इसीलिए जिस दिन डेली Jharkhand_Current_affairs के वीडियोस नहीं आएंगे उस दिन मैं झारखंड सामान्य ज्ञान का कुछ इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्नों को लेकर आऊँगा और साथ ही उस प्रश्नों से जुड़े विस्तृत जानकारी आपको दूंगा ताकि आपका जो झारखंड सामान्य ज्ञान का सेक्शन है वह मजबूत हो जाए। तो फाइनली मेरा कहने का मतलब यह है कि मैं अब आपको डेली मिलूंगा, डेली मॉर्निंग फाइव ए एम में हमारे वीडियोज़ आएंगे। आप भी कमर कस लीजिए और डेली फाइव ए एम में हमारे वीडियोज़ भी देखिए। और इसके अलावा तो मैं बार बार कहता हूँ कि पढ़ने का बेस्ट तरीका टेक्स्ट बुक, टेक्स्ट बुक में जितना ज़्यादा समय हो सके लगाइए। बाकी करंट अफेयर या फिर एज ए ब्रेक आप Study4Goals विजिट कर सकते हैं और अपनी जो तैयारी का है और धारदार बना सकते हैं, ठीक है। तो चलिए, ये तो हुई कुछ नोटिफिकेशन जो आपको ज़रूरी था, इसको जानना था, चाहिए था, ताकि आप शेड्यूल पाँच बजे उठ के हमारे वीडियोस देखिए। पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम चैनल से वहाँ से भी ले सकते हैं। अब चलिए आते हैं प्रश्नों पे। आगे आज का दूसरा प्रश्न है फ्रेंड्स, हाल ही में रिलीज हुई फिल्म रांची रोमियो किस भाषा की फिल्म है? तो इसका सही आंसर है फ्रेंड्स नागपुरी भाषा की फिल्म है। रांची रोमियो नागपुरी भाषा की फिल्म है। हाल ही में यह राज्य की राजधानी रांची में रिलीज हुई है। तो यह नागपुरी फिल्म है, हमें क्षेत्रीय भाषा को या फिल्म को बढ़ावा देना चाहिए। तो अगर आपके पास समय है तो बेहिचक इस फिल्म को जाके आप देख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावे इस प्रश्न से जुड़े कुछ और बातें जो आपको जानना चाहिए वह है कि 10 दिसंबर 2021 को रिलीज हुई नागपुरी फिल्म रांची रोमियो के निर्देशक कौन है? तो दीपक लोहार हैं। मुख्य किरदार का बात करें तो पूर्वा सरकार एवं कर्मा उरांव हैं जो मुख्य किरदार में। इसके अलावे नागपुरी भाषा की जो पहली फिल्म थी फ्रेंड्स वह था सोनाकर नागपुर, यह उन्नीस सौ बानवे में बनी थी। तो आपको ध्यान रखना है नागपुरी भाषा की पहली फिल्म कौन है, जिसके प्रोड्यूसर कौन थे, तो निर्देशक धनंजय नाथ तिवारी थे। इसके अलावा नागपुरी भाषा की कुछ प्रमुख फिल्में हैं जिनका नाम मैं यहाँ पे जिक्र कर दिया हूँ। वह है फुलमनिया, यह 2019 में बना था। मोर गांव मोर देश 2018 में बना था। इसके अलावे महुआ 2018 में ही बना था, तोर बिना 2017 में और धूमकुड़िया 2019 में। इसके अलावा एक और नागपुरी मुंडारी फिल्म चर्चा में रहा है, वह है कि सिमडेगा जिले के जलडेगा में बनी नागपुरी मुंडारी शॉर्ट फिल्म बांधा खेत का चयन इंटरनेशनल फेस्टिवल 2021 के लिए हुआ था। तो बांधा खेत का जो फिल्म है, नागपुरी मुंडारी फिल्म है, इसे आप ध्यान रखिए, एग्जाम में यहाँ से पूछा जा सकता है। इसके अलावा झारखंड सचिवालय को ध्यान में रखकर जो कंप्यूटर सेक्शन के 20 एम सी क्यूज क्वेश्चन आते हैं उसको लेकर राजकुमार सर के द्वारा वीडियोस बनाए जा रहे हैं, तो इसे भी आप हमारे चैनल पे विजिट करके देख सकते हैं। आगे आज का तीसरा प्रश्न है फ्रेंड्स, हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा धान अधिप्राप्ति योजना 2021-22 की घोषणा की गई है? तो इसका सही आंसर क्या है फ्रेंड्स? तो अपना झारखंड में धान अधिप्राप्ति योजना 2021-22 की शुरुआत की गई है। इस प्रश्न से जुड़े थोड़े एक्सप्लेनेशन जो आपको जानना चाहिए। हाल ही में झारखंड सरकार के खाद्य सार्वजनिक वितरण एवं उपभोक्ता मामले विभाग के द्वारा धान अधिप्राप्ति योजना 2021-22 का शुभारंभ किया गया है। अगर क्वेश्चन को टफ बनाना चाहे तो पूछ देगा किस विभाग के द्वारा शुरू किया गया, तो इस तरह से भी आपको ध्यान में रखना है, खाद्य सार्वजनिक वितरण एवं उपभोक्ता मामले विभाग के द्वारा। ठीक है, आगे बता दूं कि 15 दिसंबर 2021 से प्रारंभ इस योजना का लाभ उठाने हेतु किसान अपना निबंधन ई उपार्जन पोर्टल के माध्यम से भी कर सकते हैं और ऑफलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा यह पैम्पलेट है जो गवर्नमेंट के द्वारा जारी किया गया है। इसमें देखिए कि यह बताया गया कि धान अधिप्राप्ति योजना 2021-22 15 दिसंबर हमने जिक्र कर रखा है, और जो साधारण धान है उसका न्यूनतम समर्थन मूल्य कितना है तो 1940 है, और उसमें बोनस दिया जा रहा है 110 का, और कुल अगर न्यूनतम समर्थन मूल्य कुल बोला जाए तो कितना है तो 2050 यानी 2050 रुपया पर क्विंटल, एक क्विंटल धान को 2050 में झारखंड सरकार खरीदेगी। ठीक है, आगे प्रश्न है, इसी प्रश्न से जुड़ा है कि धान अधिप्राप्ति योजना 2021-22 के तहत साधारण धान की न्यूनतम समर्थन मूल्य प्रति क्विंटल है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 2050। ठीक है, 1940 आप देख लीजिएगा, अगर 2050 नहीं ऑप्शन में तो 1940 है, और उसमें से बोनस दिया गया 110, तो इसका सही आंसर यही होगा ऑप्शन ए 2050। ठीक है, आगे के प्रश्नों पे आने से पहले बता दूं फ्रेंड्स कि हमने इस संडे को आपकी तैयारी को बेहतर बनाने के लिए एक स्ट्रैटेजी बनाया, ताकि चीज़ें अगर रेगुलर अपडेट हो तो मुझे लगा कि हाँ सारे स्टूडेंट्स को ज़्यादा लाभ मिलेगा, इसलिए कुछ नोटिफिकेशन है, इसे आप देख लीजिए या आज भर के लिए, बाकी मैं डेली से अपडेट, बाकी तो ये डेली कंटेंट के रूप में आएंगे, तो क्या है अपडेट उसे देखिए, बाद में हम क्वेश्चन पे आएंगे। तो जे Study4Goals target upcoming JSSC exams यानी महामैराथन दंगल सीरीज, अब क्या है जो थोड़ा जो रेट ऑफ स्टडी है उसे बढ़ाना है, क्योंकि फ्रेंड्स क्या होता है कि हम जितना लास्ट टाइम में जितना पढ़, ज़्यादा पढ़ते हैं उससे क्या होता है कि कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाता है। भले एग्जाम में आपने एक साल पहले पढ़ा है वही एग्जाम वही काम आता है, एग्जाम में जाकर आप लिख के आते हैं, लेकिन अगर आप कहें सिक्स टू ट्वेल्व तक आपने नॉर्मल एवरेज स्टूडेंट अगर आप रहे हैं और उसके बाद तीन महीने का थोड़ा बेहतर तैयारी करते हैं तो जॉब होना जो है थोड़ा आसान हो जाता है। आसान क्या, लगभग अगर आप पढ़ते हैं ऑनेस्टली तो हो ही जाएगा। तो इसी को लेकर हमने क्या स्ट्रेटजी बनाया उसे देखिए। वह यह है फ्रेंड्स कि अब जो है Study4Goals पर डेली इवनिंग 4 पीएम को, यानी हर दिन आपको झारखंड JSSC द्वारा कंडक्ट होने वाले एग्जाम को टारगेट करते हुए हर दिन डेली इवनिंग 4 पीएम को आपके लिए वीडियोज आएंगे। और ये वीडियोस किन किन एग्जाम को ध्यान में रख के बनाए जाएंगे, तो JSSC CGL, Jharkhand SI, excise SI, उत्पाद, स्पेशल ब्रांच सिपाही, कांस्टेबल जैसे एग्जाम को टारगेट करके यह सीरीज स्टार्ट किया गया है और आपको डेली 4 पीएम में तैयार रहना है। अब थोड़ी और बता, बातें बता दूं कि कब आ, कौन से वीडियो आएंगे या फिर किस सर के द्वारा लिया जाएगा, वह मैं थोड़ा शॉर्टली बता देता हूँ। मंडे को फ्रेंड्स 4 पीएम में आएगा झारखंड सामान्य ज्ञान, जिसमें 40 प्रश्न विस्तृत विवरण के साथ आएंगे। यह सुभाष सर के द्वारा यह वीडियो लिया जाएगा। इसके अलावा मंगलवार को सामान्य कंप्यूटर 20 वस्तुनिष्ठ प्रश्न बाय राजकुमार सर होंगे और बुधवार को सामान्य ज्ञान के प्रश्न होंगे और यह सुधांशु सर के द्वारा लिया जाएगा। और ये प्रश्न सिर्फ वस्तुनिष्ठ फॉर्म में नहीं होंगे, इसके अलावा आपको विस्तृत विवरण भी दिया जाएगा, जिससे आपका जो नॉलेज है वह 20 प्रश्न तक ही सीमित नहीं रहे, उसके अलावा भी आप प्रश्न सीख सकें। और गुरुवार को क्षेत्रीय भाषा खोरठा के 25 वस्तुनिष्ठ प्रश्न बाय सुभाष सर के द्वारा लिया जाएगा। शुक्रवार को सामान्य विज्ञान के प्रश्न आएंगे, 20 प्रश्न होंगे और यह बीके गुप्ता सर लेंगे। इसके अलावा शनिवार को जो है क्षेत्रीय भाषा नागपुरी के 25 वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे और ये कमलेश महतो सर लेंगे। तो इस प्रकार सातवां दिन रविवार को भी आपके लिए कंटेंट आएगा और वह क्या आएगा, तो झारखंड सामान्य ज्ञान विशेष होगा, जिसमें विस्तृत विवरण और वस्तुनिष्ठ प्रश्न होगा और इसे मैं खुद लूँगा, मतलब मेरे द्वारा यह लिया जाएगा, ठीक है। इसके अलावा फ्रेंड्स कुछ और भी चीज़ें हैं जो आपको आपकी तैयारी को बेहतर बनाने के लिए हमने किया है। तो अभी क्या है कि JSSC CGL का जो है वो बेस्ट जॉब कहें तो सबसे अच्छा अगर जॉब का बात किया जाए तो झारखंड सचिवालय या फिर JSSC CGL के द्वारा जो पोस्ट मिलते हैं वो काफ़ी अच्छे होते हैं और पॉसिबिलिटी है कि इसका भी वैकेंसी बहुत जल्द आएगा। तो इसी को ध्यान में रखते हुए आपके लिए प्रत्येक संडे को बिल्कुल फ्री JSSC CGL Jharkhand सचिवालय एक फुल लेंथ टेस्ट आपके लिए मैं लाऊंगा और इस टेस्ट को आप हमारे Study4Goals ऐप पे जाकर इस टेस्ट को दे सकते हैं। हमने पिछले बार एक टेस्ट अपडेट किया था, लगभग 500, 400 या 500 लोगों ने उस टेस्ट को दिया और मैं रैंकिंग उसका मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप या व्हाट्सएप ग्रुप में डाल दूंगा कि किस बच, किस बच्चे ने कितना स्कोर किया है, ठीक है। इसके अलावा मॉर्निंग में जो करंट अफेयर का वीडियो है वह अभी मैं जिक्र किया कि अगर करंट अफेयर के वीडियोज़ नहीं आते हैं तो उसके जगह पे मैं वस्तुनिष्ठ झारखंड के वीडियोज़, झारखंड के क्वेश्चंस ले आऊँगा, जिसके आपके जिससे क्या होगा कि आपका जो तैयारी है वह अपडेट रहेगा। साथ ही मैं डिटेल में बताऊंगा, आप वाकई में उसे फॉलो कीजिए, आपको सीखने को मिलेगा। इसके अलावा बच गया फ्रेंड्स मैथ और रीजनिंग। तो मैथ और रीजनिंग के भी प्रैक्टिस सेट्स एप्लीकेशन पे मैं बहुत जल्द अपडेट कर दूंगा, तो आप यहाँ पे जाके मैथ और रीजनिंग का भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा और भी बहुत सी चीज़ें हैं जो आपको ऐप पे भी अवेलेबल है, तो आप बेझिझक Study4Goals ऐप को प्ले स्टोर से इंस्टॉल कीजिए और उसका भी लाभ उठाइए। आगे आज का पांचवा प्रश्न है फ्रेंड्स कि हाल ही में 8 दिसंबर 2021 को झारखंड के किस महान व्यक्ति की 40वीं पुण्यतिथि मनाई गई? तो इसका सही आंसर है बाबा कार्तिक उरांव का। बाबा कार्तिक उरांव पर Study4Goals पे एक सेपरेट वीडियो है, इनका बायोग्राफी है, कमलेश महतो सर ने उस बायोग्राफी को कवर किया है, तो डिटेल में इनके बारे में बताया गया है, आपने अगर नहीं देखा तो उसे देख लेना चाहिए। हाल ही में 8 दिसंबर 2021 को झारखंड के आदिवासियों के मसीहा, महान पथ प्रदर्शक, देश की स्वतंत्रता आंदोलनकारी एवं पूर्व सांसद कार्तिक उरांव का चा-, चालीसवां पुण्यतिथि पर संपूर्ण राज्यवासियों के द्वारा उन्हें भाव, भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित की गई है। थोड़ा सा मैं बता दूं, जो बाबा कार्तिक उरांव थे फ्रेंड्स, वे कहाँ के रहने वाले थे? तो गुमला के जिले के रहने वाले थे और इनका जन्म हुआ था 29 अक्टूबर 1924 में और इनका देहांत हुआ था 8 दिसंबर 1981 में। लोहरदगा लोकसभा से ये 3 बार सांसद चुने गए थे और इन्हें फ्रेंड्स बाबा कार्तिक साहब के नाम से भी जाना जाता था। बाबा कार्तिक उरांव जनजातियों का हिंदू से ईसाई धर्म परिवर्तन के घोर विरोधी थे और इसीलिए इन्हें सोल हिंदू ट्राइब, ट्राइबल चीफ के रूप से भी, रूप में भी जाना जाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है बाबा कार्तिक उरांव के बारे में, तो आपको जानना चाहिए था। छठा प्रश्न है फ्रेंड्स, हाल ही में झारखंड सरकार ने कोरोना से मृत लोगों के परिजनों को कितना राशि अनुदान के रूप में देने की घोषणा की है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए 50,000। चलिए थोड़ी एक्सप्लेनेशन मैं बता देता हूँ। हाल ही में राज्य सरकार के स्वास्थ्य मंत्री, देखिए अभी हमने जगरनाथ महतो का जिक्र किया था, फिर मैं जिक्र करना हूँ स्वास्थ्य मंत्री कौन है? तो श्री बन्ना गुप्ता के द्वारा जानकारी दी गई कि कोरोना से मृत व्यक्तियों के परिजनों को राज्य सरकार की तरफ से 50,000 रुपये अनुदान के रूप में दी जाएगी। आगे बता दूं कि इस अनुदान हेतु राज्य सरकार की ओर से 25 करोड़ छियासठ लाख पचास हजार जिलों को आवंटित कर दिए गए हैं। तो फ्रेंड्स ये कुछ प्रश्न थे। इसके अलावा अब जो रेगुलर कंटेंट आएंगे तो उसमें जो पीछे के भी प्रश्न हैं उन्हें भी मैं सम्मिलित कर दूंगा, बस आप इसे रेगुलर फॉलो कीजिए। हर दिन की तरह आज भी आपके लिए प्रश्न है और इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। प्रश्न है फ्रेंड्स, उसरी जलप्रपात झारखंड के किस जिले में स्थित है? तो ऑप्शन है पलामू, लातेहार, गढ़वा और इनमें से कोई नहीं। तो आपको देना है ए, बी, सी और डी में कौन सा इसका सही आंसर है, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। और उसके अलावा उसी जलप्रपात के बारे में अगर जो कुछ आप डिटेल जानते हैं वह भी लिख सकते हैं। तो यह था आज का वीडियो फ्रेंड्स। अगर आपको अच्छा लगता है तो आप बेहिचक हमारी वीडियोस को फॉलो किया कीजिए, हमारी वीडियोस को लाइक किया कीजिए तथा आपके सर्कल में जितने भी पढ़ने वाले बच्चे हैं उनके साथ शेयर किया कीजिए ताकि सबका कल्याण हो। क्योंकि सीट ऐसा नहीं कि चार ही पांच सीट आते हैं, बहुत बड़े अमाउंट पे अब सीट आएंगे, बहुत से तरह तरह बहुत से वैकेंसी आएंगे, तो कोशिश किया जाए कि अपने साथ साथ आपका सराउंडिंग को भी डेवलप किया जाए, उसे अच्छा बनाया जाए, ठीक है। इसके अलावा यह देखिए JSSC CGL का टेस्ट वन जो मैं अभी ऐड कर रखा हूँ अपने एप्लीकेशन पे, तो वहाँ पे जाके इस टेस्ट को दे सकते हैं। या JSSC CGL में जो डेढ़ सौ, अब क्या पीटी तो हटा दिया, अब केवल मेंस होगा, तो डेढ़ सौ क्वेश्चन होगा, जो साइंस से बीस, मैथ से बीस, रीजनिंग से बीस, कंप्यूटर से बीस, जीएस से तीस और झारखंड जीएस से चालीस। तो अच्छे से मैं कंपाइल करके अपडेट किया हूँ, अभी भी यह फ्री है, एप्लीकेशन पे अवेलेबल है। आप यहाँ पे जाकर टेस्ट दे सकते हैं और देखिए कि आपके 120 प्लस मार्क्स आ रहे हैं या नहीं। इसके अलावा जो खोरठा भाषा क्षेत्र के लोग हैं उनके लिए Study4Goals पे JSSC CGL Jharkhand सचिवालय S4G complete Khortha का पैकेज अवेलेबल है, जहां पे इस कोर्स में complete video lecture, chapter wise sectional test, hand written PDF notes, विगत वर्ष के प्रश्न, full length Khortha test, doubt clearance के लिए व्हाट्सएप ग्रुप है जहां पे आप आपस में चर्चा कर सकते हैं और मैं भी आपको पर्सनली गाइड कर रहा हूँ। इसके अलावा JSSC CGL Jharkhand सचिवालय को ध्यान में रखते हुए बहुत से बच्चों ने डिमांड रखा कि सर नागपुरी के भी कंटेंट लाइए, तो नागपुरी के फुल लेंथ टेस्ट फिलहाल एक दो दिनों में अपडेट कर दिया जाएगा। इसके अलावा नागपुरी के नोट्स और कंप्लीट पैकेज के रूप में भी आपके लिए लाया जा रहा है, तो आप बने रहें। और खोरठा का तो ऑलरेडी है, बस इसका एक अलग से आ, कोर्स में ये तो है, लेकिन किन्हीं बहुत से लोग हैं कि अलग अलग जगह पे भी कोर्स ले ले रखे हैं, ऑफलाइन क्लासेस वगैरह कर रहे हैं। तो आप केवल अगर उन्हें अगर इस तरह का तैयारी आपका चल रहा है तो आप केवल फुल लेंथ टेस्ट के कोर्स को परचेज कर लीजिए और यहाँ से आप दस टेस्ट आपको दिया जाएगा खोरठा का। तो इसके माध्यम से आप अपने जो मतलब पढ़ाई है किस लेवल पे हो रहा है, आपके एट्टी प्लस या नाइन्टी प्लस मार्क्स आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, तो आपको पता मतलब अपने आप को जांचने का मौका मिल जाएगा। इसके अलावा और भी कुछ हैं, इस विजिट कीजिए, आप स्वयं देखिए, करंट अफेयर के बुक्स हैं, ये सभी Study4Goals ऐप पे अवेलेबल है। और इसके अलावा आपको तैयारी को लेकर किसी तरह का डाउट है, आपको लगता है मतलब असमंजस में है कि कैसे पढ़ूँ, क्या पढ़ूँ, कौन सी किताब पढ़ूँ, तो इस तरह का डाउट नहीं होना चाहिए। अभी समय डाउट वाला नहीं है, अभी है कि एक सही स्ट्रेटजी से पढ़ने का समय है। तो इन सब चीज़ों के लिए आप मुझे ट्विटर पे, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं और अपने डाउट पूछ सकते हैं और आप व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। मैं जैसे ही फ्री रहूँगा आपकी जो क्वेरी है उसका बेस्ट आंसर करने का प्रयास करूँगा। तो फ्रेंड्स, ये सही दौर है पढ़ने का। अगर अभी आप नहीं पढ़ेंगे तो फिर पछताने के अलावा आपके पास कुछ भी नहीं बचेगा। अभी बैक टू बैक कई वैकेंसी आएंगे, तो अच्छा दौर है, अच्छा समय मिला है। आप पीछे पढ़ें थोड़े, अगर समय इधर उधर वैकेंसी नहीं आने की वजह से आप थोड़े निराश रहें, तो अब वो निराशा वाला दिन हट हटने वाले हैं। अब आप जितना ज़्यादा पढ़ेंगे उतना ज़्यादा आपका जो सिलेक्शन का चांसेस ज़्यादा रहेगा। तो ऑब्वियसली अच्छा अच्छा है ना कि आपने इतना दिन वेट किया, तो वो जो गुस्सा ही कहें तो गुस्सा आप एग्जाम में निकालिएगा, ठीक है। तो अभी आप पढ़ाई कीजिए। इसके अलावा हमने अभी आपको नोटिफाई किया है कि अब Study4Goals पे डेली कंटेंट आएंगे। मैं भी कोशिश करूंगा कि हर दिन आपसे मिलूँ, हर दिन आपके लिए कंटेंट लेके आऊँ और आपकी तैयारी को बेहतर करने में अपना योगदान दूँ। तो फ्रेंड्स, मेरा बेस्ट विशेष है आपको तैयारी को लेकर Study4Goals पे बने रहें और all the best for your preparation and for your upcoming exams. जय हिंद, जय झारखंड एंड जोहार।